हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ six to seven month baby food chart. जैसे ही हमारा बेबी 5 month का कंप्लीट हो जाता है, हमारे माइंड में ये क्वेश्चन आने लग जाता है कि हम मिल्क के अलावा हमारे बेबी को और क्या-क्या दे सकते हैं उसकी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए। नेक्स्ट हमारे माइंड में ये आता है कि हम बेबी को सॉलिड कब देना स्टार्ट करें, उसे हम किस फॉर्म में यानी कि किस कंसिस्टेंसी में दे सकते हैं, उसे किस टाइम पे दें, कितने क्वांटिटी में दें, हम उससे क्या-क्या दे सकते हैं, हम उसे क्या-क्या नहीं दे सकते हैं। आज मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में इन सभी क्वेश्चंस का आंसर जो मोस्टली मॉमीज की प्रॉब्लम होती है उनका सॉल्यूशन यहाँ शेयर करने जा रही हूँ।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे माइंड में आता है वो ये आता है कि हम बेबी को सॉलिड देना कब स्टार्ट करें। जनरली सॉलिड देने के लिए 6 month बोला जाता है। 6 month के बाद हमें बेबी को सॉलिड देना ही होता है। अगर हम और लेट करें तो हमारी बेबी की ग्रोथ को अफेक्ट कर सकती है। बट कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जिनका डेवलपमेंट एंड ग्रोथ 6 month से पहले ही हो जाती है, तो ऐसे केस में हम बच्चों को सॉलिड पहले भी दे सकते हैं बिफोर 6 month, कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आप अपने बेबी को 6 month से पहले भी सॉलिड इंट्रोड्यूस करवा रहे हो तो। बस वो बेबी आपका रेडी होना चाहिए। अगर आपका बेबी फूड में इंटरेस्ट शो कर रहा है, वो आपको साइन दे रहा है कि वो फूड के लिए रेडी है, तो आप उसे दीजिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इसलिए बोला जाता है कि सॉलिड देने का कोई राइट टाइम नहीं होता है, ये आपकी बेबी की ग्रोथ एंड डेवलपमेंट पे ही डिपेंड करता है कि आपका बेबी कब रेडी है। आप परेशान मत होइए, अगर आपका बेबी 5 month में रेडी नहीं है तो आप 6 month से स्टार्ट कर दीजिए, बट 6 month से ज़्यादा लेट मत कीजिए क्योंकि वो लास्ट टाइम होता है, हमें देना स्टार्ट करना ही करना पड़ता है 6 month पे। नेक्स्ट चीज जो हमारे माइंड में आती है वो ये आती है कि हम बच्चों के लिए जो फूड बना रहे हैं वो कैसा बनाएं कि हमारा बेबी उसे खा सके। तो आप जब भी अपने बेबी के लिए फूड रेडी करो तो उसे उतना ही पतला बनाओ जितना दूध होता है, क्योंकि वो अभी तक मिल्क ले रहा होता है तो मिल्क को वो इजीली लेना जानता है। बट अगर हमने गलती से हमारे बेबी का जो खाना दे रहे हैं उसे थिक बना दिया, यानी कि टाइट बना दिया जैसा हम खाते हैं, तो उसे वो लेना भी नहीं जानता। अगर उसने वो ले भी लिया तो हो सकता है उसके पेट में दर्द हो जाए एंड उसे वो डाइजेशन में भी बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। इसलिए आप जब भी प्योरी बनाओ तो ये ध्यान रखो कि आप उसे चाय की छन्नी से भी छानो तो वो निकल सके, उसे बेबी बहुत इजीली ले लेगा और वो इजीली डाइजेस्ट भी हो जाएगी बेबी को, उससे डाइजेशन में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एंड उस प्योरी के अंदर किसी भी टाइप के कोई भी चंक नहीं होने चाहिए, यानी कि गुठली वगैरह, वो एकदम प्लेन प्योरी होनी चाहिए कि बच्चा इजीली 1 या 2 टेबल स्पून जितना भी वो खाना चाहे वो उसे खा सके।
एंड वो जो भी प्योरी आप बना रहे हो, प्योरी या फूड जो भी उसे दे रहे हो, आप उसे हमेशा फ्रेश फूड दीजिए, क्योंकि फ्रेश फूड का जो टेस्ट होता है ना वो बहुत अच्छा होता है। ऐसा नहीं है कि आप उसे स्टोर नहीं कर सकते उसके फूड को जो बना रहे हो। आप चाहो तो कांच के एयर टाइट कंटेनर में उसे स्टोर भी कर सकते बट मेरा मानना ये है कि आप बच्चों को जब भी फूड दो, आप उसे फ्रेश फूड दो स्टार्टिंग में तो एटलीस्ट, क्योंकि जो फ्रेश फूड होता है ना उसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। बेबी को हम फर्स्ट टाइम फूड दे रहे होते हैं तो वो अगर उसे टेस्टी लगेगा तो वो इजीली खाएगा, उसे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, उसे उसके टेस्ट में मजा भी आएगा। तो आप उसे फ्रेश फूड ही दीजिए। एंड आप जो भी उसे फूड दे, फूड दे रहे हो वो सेम फूड उसे थ्री डेज तक कंटिन्यूशन में दीजिए, क्योंकि अगर आप उसे थ्री डेज तक कंटिन्यूशन में दोगे तो आप उसे इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हो कि आपके बेबी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आइडेंटिफाई करने में कि आपके बेबी को उससे प्रॉब्लम हो रही है, यानी कि कोई एलर्जी है या नहीं। बट इन केस अगर आपने वो फूड सेम नहीं दे रहे हो, आज कुछ दिया, कल कुछ और दिया, परसों कुछ और दिया, तो ऐसे केस में आपको प्रॉब्लम होगी आइडेंटिफाई करने में कि आपके बेबी को किस फूड से एलर्जी है। इसलिए ये बोला जाता है कि जब भी आप अपने बेबी को फूड दो तो एटलीस्ट थ्री डेज का सर्किल फॉलो करो कि आपके बेबी को उस फूड से एलर्जी तो नहीं है ना। अगर एलर्जी नहीं है तो आप नेक्स्ट फ्रूट पे स्विच कर सकते हो। नेक्स्ट फूड जो भी आपको देना है आप उसके ऊपर स्विच कर सकते हो, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये है जो आपको ध्यान में रखनी है कि जब भी आप अपने बेबी को फूड दो उससे पहले आप उसे ब्रेस्ट मिल्क मत कराओ एटलीस्ट टू आवर तक, क्योंकि आपने अगर उसे ब्रेस्ट मिल्क करवाया होगा तो वो फूड नहीं लेगा, ना ही उसे फूड में मजा आएगा, क्योंकि जो उसकी भूख होती है, क्योंकि बच्चों की भूख आप जानते हो बहुत कम होती है, बहुत छोटे सा पेट होता है उनका, तो पेट तो ऑलरेडी उनका भरा हुआ होगा तो फूड नहीं खाएगा और हम सोचेंगे कि वो फूड क्यों नहीं खा रहा है, शायद उसको पसंद नहीं आया या फिर उसको कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है। बट उसका रीजन ये होगा कि उसने दूध पी रखा होगा तो उसका पेट भरा हुआ होगा तो वो कैसे खाएगा। इसलिए आपको कम्प्लीटली अवॉइड करना है मिल्क एटलीस्ट टू आवर पहले। जब भी आप बच्चों को कुछ भी खिलाओ मिल्क मत पिलाओ उससे पहले, उन्हें भूख होगी तो वो इजीली खाएंगे और आपको भी प्रॉब्लम नहीं होगी। जब भी हम बच्चों को फूड देना स्टार्ट करते हैं, सबसे मेन क्वेश्चन जो हमारे माइंड में आता है वो ये होता है हम बच्चों को क्या-क्या दें और क्या-क्या नहीं दें कि हमारा बेबी उसे खा सके, उसे उस खाने में मजा आए। तो हम बच्चों को जनरली फ्रूट्स दे सकते हैं, वेजिटेबल्स दे सकते हैं, ग्रेन्स दे सकते हैं। फ्रूट्स में हम उन्हें एप्पल की प्यूरी दे सकते हैं, पियर प्यूरी दे सकते हैं, बनाना प्यूरी दे सकते हैं, एवोकेडो प्यूरी दे सकते हैं, मैंगो की प्यूरी दे सकते हो, पपाया प्यूरी दे सकते हो, इवन एप्पल प्यूरी और पियर प्यूरी तो आप एज ए फर्स्ट फूड भी दे सकते हो, जो बच्चों को बहुत पसंद आता है एप्पल की प्यूरी।
वेजिटेबल्स में आप उसे कैरेट प्यूरी दे सकते हो, पंपकिन प्योरी दे सकते हो, स्वीट पोटैटो प्योरी दे सकते हो, पोटैटो की प्योरी दे सकते हो, beans की प्यूरी दे सकते हो, बॉटल गार्ड यानी कि लौकी की प्योरी दे सकते हो, बीट रूट प्योरी दे सकते हो, स्पिनच प्योरी दे सकते हो। इवन कैरेट प्यूरी या पंपकिन यानी कद्दू की प्योरी से आप बच्चों को स्टार्ट भी कर सकते हो as a first food. Grains में आप मूंग दाल का पानी दे सकते हो, राइस वाटर दे सकते हो, रागी दे सकते हो। रागी बहुत अच्छा सोर्स होता है अपने बच्चों को देने के लिए। मैं पर्सनली आपको कहूँगी भी आपको अपने बच्चों के खाने में रागी ऐड करनी चाहिए। रागी में काफ़ी ज़्यादा कैल्शियम एंड आयरन होता है जो बच्चों के लिए बहुत अच्छी होती है। सेरेलैक दे सकते हो, सूजी की खीर दे सकते हो, उपमा दे सकते हो। मैं यहाँ पे पर्सनली आप लोगों को ये बताना चाहूँगी मैंने अपने बेबी को क्या दिया था। मैंने अपने बेबी की स्टार्टिंग फ्रूट से की थी, क्योंकि मेरा ये मानना है कि बेबी की स्टार्टिंग फ्रूट से करनी चाहिए, क्योंकि जो फ्रूट की स्वीटनेस होती है ना वो बच्चों को पसंद आती ही आती है और उसे वो अवॉइड नहीं करेंगे, वो उसे टेस्ट लेंगे। नेक्स्ट चीज जो हम सोचते हैं वो ये सोचते हैं कि अगर हमारी बेबी को इस फूड से एलर्जी है तो हम इसका पता कैसे लगाएंगे कि हमारी बेबी को इस फूड से एलर्जी है या नहीं। आपने अपने बेबी को जो भी फूड दिया है उसके बाद में आपको ये नोटिस करना है कि इस फूड के खाने के बाद आपके बेबी को कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज की प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है ना, या फिर उसे लूज मोशन तो नहीं हो गए, वॉमिट तो नहीं कर रहा है वो, या फिर रैशेज यानी उसकी बॉडी पे कहीं भी किसी भी पार्ट पर कुछ फुंसी यानी कि दाने दाने से तो नहीं होने लग गए। अगर किसी भी फूड के खाने के बाद में इनमें से कोई भी चीज आपको दिखाई देती है, उसे किसी भी टाइप की कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, तो आप उस फूड को तुरंत स्टॉप कर दीजिए, क्योंकि उस फूड से आपके बेबी को एलर्जी है। बेबी को जब भी फूड दो थ्री डेज की साइकिल में ही दो कि आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हो कि आपके बेबी को उस फूड से एलर्जी है या नहीं। एलर्जी की प्रॉब्लम बच्चों को बहुत रेयर होती है एंड उन बच्चों को ज्यादातर होती है जिनकी फैमिली हिस्ट्री में से किसी ना किसी को एलर्जी होती है। अगर आपकी फैमिली हिस्ट्री में किसी को भी एलर्जी नहीं है तो बहुत कम चांस है कि आपके बेबी को एलर्जी हो। अब हमें ये जानना है कि हम हमारे बेबी को क्या-क्या नहीं दे सकते हैं। तो आप अपने बेबी को नमक नहीं दे सकते हो, चीनी नहीं दे सकते हो, शहद नहीं दे सकते हो। जब तक आपका बेबी एक साल का नहीं हो जाता है आप अपने बेबी को नमक, चीनी और शहद मत दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे माइंड में होता है वो ये होता है कि हम बेबी को जो खाना दे रहे हैं उसकी टाइमिंग क्या रखें एंड उसकी क्वांटिटी कितनी होनी चाहिए। टाइमिंग हमेशा आपको मॉर्निंग का रखना चाहिए, यानी कि ब्रेकफास्ट टाइम। सुबह मॉर्निंग में नाइन ए एम से आप इलेवन ए एम तक कभी भी आप अपने बेबी को खाना दे सकते हो।
बट हाँ, मॉर्निंग में ही दीजिए जो भी फूड आप अपने बेबी को दे रहे हो, क्योंकि अगर आप मॉर्निंग में अपने बेबी को फूड देते हो तो आप इजीली आपके पास होल डे होता है कि अपनी बेबी को उस फूड से एलर्जी है या नहीं, इस बात का पता करने के लिए। आपके पास कंप्लीट डे होगा, आप डॉक्टर के पास जा सकते हो अगर उसको कोई प्रॉब्लम हो रही है तो। अगर आप नाइट में दोगे तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है आइडेंटिफाई करने में भी, और बच्चे को अगर प्रॉब्लम होती है तो आप उसे डॉक्टर के पास भी ले जाने में प्रॉब्लम होगी। इसलिए जब भी फूड दो आप मॉर्निंग का टाइम ही चूज कीजिए। एंड अब आता है क्वांटिटी। क्वांटिटी आप एक या दो टेबल स्पून ही रखिए, क्योंकि बच्चा अभी छोटा है, वो इतना ही लेगा। हो सकता है बच्चा अगर ज़्यादा ले तो आप उसे ज़्यादा भी दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट हाँ, एक या दो टेबल स्पून मिनिमम ले ही लेता है बेबी। बट इन केस अगर आपका बेबी एक टेबल स्पून लेता है या फिर हाफ ही लेता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसे लेने दीजिए। बट उसे फोर्स मत कीजिए कि हाँ और लो और लो। हो सकता है थोड़ी देर बाद में आप वापस ट्राई कीजिए, हो सकता है उस टाइम पे वो खा ले। बच्चों का मन होता है, जब उनका मन करता है वो तभी खाते हैं, बट उन्हें फोर्स मत कीजिए अगर वो नहीं ले रहा है तो। थोड़ी देर बाद में आप फिर से ट्राई कीजिए, हो सकता है तब वो ले ही लेगा। अब ये आता है हमारे माइंड में कि हम हमारे बेबी को कितनी बार डे में खाना खिला सकते हैं। जैसे जैसे हमारे बेबी का सॉलिड खाने का टाइम स्टार्ट होता है, हम एज ए पेरेंट्स बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं कि अब हमारे बेबी को भूख लगेगी, जब हम उसे कितने भी बार खाना दे सकते हैं। अब हम हमारे बेबी को मोटा कर सकते हैं अगर वो पतला है तो। अब तो हमारे पास चॉइस है कि हम उसे जब जो इच्छा हो वो दे सकते हैं, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। 6 month के बेबी को आप सिर्फ एक बार ही खाना दीजिए, वो भी डे टाइम में। उसके बाद में आप उसे फार्मूला मिल्क या ब्रेस्ट मिल्क जो भी देना देते हो आप उसे वो दे सकते हो, बट खाना सिर्फ उसे एक ही बार देना है, वो भी मॉर्निंग में। जब बेबी 7 month में आता है तब आप उसे 2 बार दे सकते हो मॉर्निंग में, एंड एक कोई भी स्नैक उसके खाने में ऐड कर सकते हो। उससे पहले उसे एक बार ही दीजिए एंड उसे डे में आप जब भी भूख लगे आप ब्रेस्ट मिल्क या फार्मूला मिल्क जो भी आप देना चाहो वो आप दे सकते हो। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।